सपने अपलोड तो तुरंत हो जाते हैं, लेकिन डाउनलोड करने में पूरी उम्र गुजर जाती है। Hello everyone, welcome to our YouTube channel Let's Unfold Chemistry. Let's start our topic. तो आज हम पढ़ेंगे रेजोनेंस इफेक्ट ऑन एसिडिटी। ये जो है लेविस एसिड जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ रहे थे उसका टॉपिक है ये। इसके अंदर हम कुछ एक जो रेजोनेंस के इफेक्ट के कारण कुछ एक जो एक्सेप्शन केसेस हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हम पहला पॉइंट पढ़ते हैं, B X three is a Lewis acid. B X three जो होता है वो लेविस एक्स एसिड होता है। एक्स यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है हेलोजेंस को। तो वो क्यों एसिड है? Because it has only six electron, क्योंकि उसके पास ओनली सिक्स इलेक्ट्रॉन है इट्स आउटर मोस्ट शेल। हमें पता है कि लेविस एसिड क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, जो लोन पेयर को एक्सेप्ट कर सके। लोन पेयर एक्सेप्ट कब होंगे? जब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या बोलते हैं, acidic strength can not be explain on the basis of inductive effect. जो Acidic स्ट्रेंथ है वो inductive effect, only inductive effect के बेसिस पे एक्सप्लेन नहीं की जा सकती। It can be explain on the resonance effect, ठीक है। तो ये एक एक्सेप्शन केस है, ओनली इंडक्टिव इफेक्ट के बेस पे हम Acidic स्ट्रेंथ डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास देखो यहाँ पे शो हो रहा है, the correct order of acidic strength of boron. Boron के हमें Acidic स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है B F three is the highest, B C L three, B B R three, B I three. अगर हम इंडक्टिव इफेक्ट देखें, हमें पता है कि एफ जो होता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, वो अपनी तरफ ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा, तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ज़्यादा हुआ तो वो क्या करेगा, अपने पास खींच, मतलब लोन पेयर को इजीली एक्सेप्ट करेगा। But, but there is a resonance effect. तो सेकंड ऑप्शन हमें देखो क्या गिवन है, B C L three, B R, B F three, B B R three, B I three. B C L three ये तो कहीं से बनता ही नहीं, अगर इंडक्टिव इफेक्ट के बेसिस पे देखें तो बी एफ थ्री हाईएस्ट होना चाहिए, तो ये तो केस कहीं से बनता ही नहीं। B I three, B B R three, B C, अब ये देखो ये बिल्कुल अपोजिट है। फर्स्ट ऑप्शन देखें और फिर थर्ड ऑप्शन देखें, ये बिल्कुल अपोजिट है। इसमें लगेगा रेजोनेंस इफेक्ट और उसकी वजह से ये आंसर जो है हमारे पास वो करेक्ट आंसर है। अब ये आंसर क्यों करेक्ट है वो भी हम पढ़ेंगे, क्यों करेक्ट है। तो देखो जो ऑर्डर है इसका आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर जो है सी ऑप्शन है, that is B F three is a least acidic, then B C L three, यहाँ पे एल आएगा, यहाँ बी, फिर बी बी आर थ्री, फिर बी आई थ्री, मतलब सबसे Acidic जो है बी आई थ्री है। अब ये सबसे ज़्यादा Acidic क्यों है? इसमें क्या होता है, बैक पाई का कॉन्सेप्ट आता है। बैक पाई बॉन्डिंग क्या होती है? जो F हमारे पास फ्लोरीन एटम है और जो बोरोन है, बोरोन के तीन तो यहाँ पे बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स दिखाए हैं, एक पी एम्प्टी ऑर्बिटल प्रेजेंट है, ठीक है। फ्लोरीन के पास जो होते हैं पाई ऑर्बिटल्स फिल्ड होते हैं, इसके पास भी पाई ऑर्बिटल्स होती है, फिल्ड होते हैं कम्प्लीटली। ये क्या करते हैं, इसके साथ बॉन्ड बना देते हैं, ठीक है। पाई बॉन्डिंग हो रही है बोरोन की फ्लोरीन के साथ, एक बार बैक पाई बॉन्डिंग ये इसके साथ बनाएगा, एक बार ये इसके साथ बनाएगा, एक बार इसके साथ, तो रेजोनेंस है ना, पाई इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं ना, तो रेजोनेंस में क्या होता है, पाई इलेक्ट्रॉन्स मूव ही तो करते हैं, तो इसके अंदर बैक पाई बॉन्डिंग है और विद रेजोनेंस, ठीक है। देखो इन्होंने शो कर रखा है यहाँ पे। अब देखो रेजोनेंस हमने पढ़ तो लिया कि भाई बैक पाई बॉन्डिंग से होता है, लेकिन इसमें देखो जो बैक पाई बॉन्डिंग बन रही है वो कौन से ऑर्बिटल में बन रही है, इसमें कौन से यूज हो रहा है, टू पाई टू पाई। देखो इसमें कौन सा यूज हो रहा है, टू पाई टू पाई, इसमें थ्री पाई और टू पाई, इसमें two pi four pi two pi five pi. अब देखो जो बैक पाई बॉन्डिंग है उस अगर साइज सेम होगा ऑर्बिटल्स का जिसमें बॉन्डिंग होने वाली है तो इफेक्टिव बॉन्डिंग बनेगी, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग बनेगी। अगर साइज सेम नहीं है तो इफेक्टिव भी नहीं होगा, बॉन्ड भी वीक बनेगा। तो देखो फर्स्ट केस में हमारे पास, इसमें देखो जो बोरोन का एटम है, एटॉमिक ऑर्बिटल जो है बोरोन का और जो फ्लोरीन का है वो ऑलमोस्ट सेम साइज का है, तो इसकी बॉन्डिंग जो होती है स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्डिंग होती है। इसकी वजह से जो होता है इलेक्ट्रॉन्स, जो इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी थी बोरोन के पास, बोरोन की के पास जो इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी थी वो पाई बॉन्ड बनाने से कम हो गई, क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं तो उसकी डेफिशिएंसी डिक्रीज हो गई। जब उसको इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं तो वो डेफिशिएंट कैसे हो गया, वो डेफिशिएंट है ही नहीं, तो उस वजह से उसकी जो कैपेसिटी है लोन पेयर लेने की बेस से वो डिक्रीज हो जाती है, ठीक है, ये मेन रीज़न है। अब देखो नेक्स्ट चीज़, next option B C L three, C L में थोड़ा और बड़ा हो गया, बोरोन में और बड़ा हो गया, बी आई थ्री, मतलब बॉन्डिंग वीक होती गई और जो उसका कंट्रीब्यूशन है बैक पाई बॉन्डिंग का वो डिक्रीज होता गया, ठीक है। अब देखो, देखो as a result of back bonding electrons from fluorine to the Electron deficient of boron get compensated, मतलब फ्लोरीन के इलेक्ट्रॉन से बोरोन की जो डेफिशिएंसी थी ना वो कंपनसेट हो रही है, जिसकी वजह से लेविस एसिड करेक्टर जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। P pi P pi bond is maximum in case of B F three. वो क्यों होता है, मैंने मैंने बता ही दिया कि उसका साइज में जो होता है, पाई का जो साइज होता है, पाई ऑर्बिटल पी ऑर्बिटल का जो साइज होता है उसके बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है और डिफरेंस की वजह से जो होती है बॉन्डिंग वीक होती है, ठीक है। उसकी वजह से जो उसका लेविस एसिड करेक्टर है वो भी डिक्रीज हो जाता है। देखो अब ऑर्डर यहाँ पे दे रखा है इन्होंने, बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे गिवन है और सारा मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया है। जो शेप होती है उन्होंने शेप एक्स्ट्रा बताई है इसमें कि बोरोन की जो होती है बी एक्स थ्री की जो शेप होती है वो ट्राइगोनल प्लेनर होती है, ठीक है। लेविस एसिड होता है, क्यों होता है, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है और बी बैक पाई बॉन्डिंग की वजह से जो होती है उसकी कंट्रीब्यूशन जो होती है कंपनसेट डेफिशिएंसी जो होती है वो कंपनसेट हो जाती है और उसकी वजह से जो है लेविस एसिड का करेक्टर डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट केस पे, that is steric effect. Steric effect से भी जो है लेविस एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ में इफेक्ट पड़ता है। मेनली हम पढ़ेंगे बेसिक स्ट्रेंथ में। In reaction between acid and base form adduct. Adduct formation होती है, एसिड और बेस जब रिएक्ट करते हैं तो अडक्ट बनता है। अडक्ट मतलब एक बॉन्ड बनना है, जैसे कि एन एस थ्री जो है बी एफ थ्री के साथ बॉन्ड बनाए तो वो होता है अडक्ट फॉर्मेशन, ठीक है। Presence of bulky group affect the stability of adduct, मतलब वो बॉन्ड बनता है उसकी स्टेबिलिटी पे इफेक्ट करता है स्टेरिक मतलब bulky group. Compare basic strength of pyridine to methyl pyridine and 4 methyl pyridine with same acid trimethyl borane. ये हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पे कि कंपेयर करनी है हमें basic strength pyridine two methyl pyridine and four methyl pyridine से, टू मिथाइल से फोर मिथाइल की जो है कंपेयर करनी है। तो देखो हमारे पास ये डायग्राम है, इसमें हमारे पास फर्स्ट क्या है, पायरिडीन है, फिर हमारे पास टू मिथाइल पायरिडीन है, देन फोर मिथाइल पायरिडीन है, ठीक है। इसमें जो ऑर्डर है वो डिफरेंट है अकॉर्डिंग टू इंडक्टिव इफेक्ट। अगर हम इंडक्टिव इफेक्ट की देखें तो ऑर्डर जो है वो डिफरेंट आएगा। ये है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप, ठीक है। इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग जो ग्रुप है वो बेसिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करता है, ठीक, तो इसका ऑर्डर जो है वो ये आना चाहिए था, क्योंकि अगर इंडक्टिव इफेक्ट से देखें तो इसका ऑर्डर तो यही आना चाहिए था, बट ऑर्डर जो होता है वो डिफरेंट होता है। अब क्यों होता है, देखो इसका ऑर्डर जो है, इसका आंसर देख लो पहले। इसमें जो है मिथाइल पायरिडीन और फोर मिथाइल पायरिडीन की ऑलमोस्ट सेम होती है, और टू मिथाइल पायरिडीन जो होता है वो लोएस्ट बेसिक स्ट्रेंथ का होता है, मतलब लोएस्ट बेसिक नेचर होता है उसके अंदर। The lower basic strength of The lower basic strength of 2-methylpyridine is attributed to the steric hindrance between CH3 group F of 2-methylpyridine and CH3 group of boron BCH3. Such effect is called F strain. तो यहाँ पे जो है F strain का कंसेप्ट है that is known as front basic strength. अब देखो डायग्राम से समझाते हैं इसको। जो सी एच थ्री ग्रुप है वो यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन पे अब बी एच थ्री ग्रुप आएगा इसके पास, बी एच थ्री बॉन्डिंग के लिए, तो ये जो है स्टीरिक इफेक्ट कोज करेगा, ठीक है। तो उस वजह से जो है जो नाइट्रोजन की डोनेटिंग कैपेसिटी है ना वो डिक्रीज हो जाती है, क्योंकि स्टीरिक स्टीरिक इफेक्ट आया, भीड़ भाड़ के इलाके में कोई जाना पसंद करेगा नहीं करेगा ना। तो वही है यहाँ पे कि ये भीड़ भाड़ इलाके में जाना ही नहीं चाहता, तो यहाँ पे जो है बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है। बात करें हम यहाँ पे पैरा पोजीशन पे, बहुत दूर है सी एच थ्री ग्रुप, क्या ही भीड़ कोज करेगा वो, क्या ही स्टीरिक कोज करेगा, कुछ नहीं करेगा। तो उसकी वजह से जो है इसका बेसिक स्ट्रेंथ और इसकी बेसिक स्ट्रेंथ ऑलमोस्ट सेम होती है और इसकी लोएस्ट होती है। F strain decide the basicity of the base. F strain जो है वो डिसाइड करता है basicity of the base, because due to steric hindrance acid can not approach to base, क्योंकि भीड़ हो जाएगी, भीड़ हो जाएगी तो वो पास आना ही नहीं चाहेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से शो कर रखा है डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन से। देखो पायरिडीन है, उसके पास बोरोन आया बी सी एच थ्री, मैंने बी एच थ्री से बताया था, यहाँ पे बी सी एच थ्री का होल का थ्राइस का जो है एग्जाम्पल लिया गया है। इसमें देखो अगर ये यहाँ पे होगा तो इसमें और इन ग्रुप्स में स्टेरिक हिंड्रेंस होगी, होगी ही होगी। देखो कितनी भीड़ भाड़ होगी यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर ये अपोजिट साइड है तो ये क्या कोज करेगा, कुछ भी नहीं कोज करेगा ना। तो इसलिए अगर हम इसकी बेसिक स्ट्रेंथ की बात करें तो जो पायरिडीन है और पैरा मिथाइल पायरिडीन है, दोनों की बेसिक स्ट्रेंथ ऑलमोस्ट इक्वल होती है और लोएस्ट जो होती है टू मिथाइल पायरिडीन की होती है ऑर्थो पोजीशन वाले की, ठीक है। अब नेक्स्ट एक्सेप्शन आता है B strain, that is back strain.
बी स्ट्रेन का मतलब यहाँ पे है back strain. When boron atom changes from trigonal planar to trigonal pyramidal orientation of its valence orbitals, the substitution come closer to the substituent R branch when they are introduced steric hindrance in the adduct. This is called B strain. इसका मतलब क्या है, बैक स्ट्रेन जो होता है वो होता है, इसमें क्या होता है, जैसे हमारे पास कोई एसिड है, इसमें अगर हम एग्जांपल लें, लाइक हमारे पास एन एच थ्री है, एन आर थ्री है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जब हमें अडक्ट की फॉर्मेशन करनी होती है ना, तो आर के ग्रुप जो होते हैं वो सारे एक साइड आ जाते हैं, ठीक है। आर के ग्रुप एक साइड आ जाएंगे और लोन पेयर जो है इजीली डोनेट कर पाएगा इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन अगर आर जो है बल्कि ग्रुप होगा तो वो एक साइड आ ही नहीं पाएगा और वो स्टीरिक हिंड्रेंस कोज करेगा, और स्टीरिक हिंड्रेंस कोज करने से वो लोन पेयर इजीली डोनेट नहीं कर पाता और उससे जो है बेसिक स्ट्रेंथ जो होती है वो किसी भी मॉलिक्यूल की डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। इसमें, अ, इसको हम पढ़ लेते हैं, इसके अंदर क्या एक्सप्लेन किया है। The change in hybridization during complex formation is affected by large substitution, ठीक है। आर अगर स्मॉल साइज का है तो ये सारे एक साइड आ जाएंगे, तो कोई स्ट्रेन कोज नहीं होगा और गुड डोनर होगा नाइट्रोजन। लेकिन अगर आर जो है, आर जो ग्रुप है वो बल्कि ग्रुप होंगे तो उसके हाइब्रिडाइजेशन चेंज होगी और हाइब्रिडाइजेशन चेंज होने की वजह से जो डोनेट करने की जो उसकी कैपेसिटी थी वो डिक्रीज हो जाती है। पी करेक्टर जो होता है वो डिक्रीज कर जाता है और एस करेक्टर इंक्रीज कर जाता है, और एस करेक्टर इंक्रीज करेगा तो वो बॉन्डिंग कैसे करेगा, नहीं कर पाएगा, और इसकी वजह से उसकी जो बेसिक स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज कर जाती है, ठीक है। The change in hybridization during complex formation is affected by large substitution. Large substitution होगा तो उसकी वजह से जो है उसकी हाइब्रिडाइजेशन में फ़र्क पड़ेगा, वो एक साइड जो है ग्रुप्स एक साइड इकट्ठे नहीं हो पाते हैं और उसकी वजह से जो है लोन पेयर इजीली डोनेट नहीं कर पाता कंपाउंड। यही एक्सप्लेन किया गया है बी स्ट्रेन के अंदर, ठीक है। I hope you like this video. If you like this video, please share, subscribe, comment and thank you.